स्विच का यूज़ करके एक सिंपल सा calculator हम बनाते हैं जिसमें addition, subtraction, multiplication and division होगा। तो यहाँ पे क्या है कि सबसे हम जनरली क्या देते हैं, two plus three, two minus three, two plus four, यानी कि पहले एक क्या है हमारा एक नंबर है, देन ऑपरेटर है और उसके बाद दोबारा से हमारा नंबर है। तो उसी तरीके से हम इनपुट भी लेंगे। तो यहाँ से हमने यूज़र को बोला यहाँ पे ऑपरेटर, ऑपरेटर क्या होगा, प्लस माइनस, तो ये सारे कैरेक्टर हैं, राइट। तो कैरेक्टर के लिए हम परसेंट सी यूज़ करते हैं मतलब, और अगर इंटीजर होगा तो परसेंट डी यूज़ करते हैं। तो इसलिए इसको मैंने कैरेक्टर डिफाइन किया और बाकी जो नंबर है ए बी और रिजल्ट यानी आर तो मैंने कहीं यूज़ किया, किया ही नहीं, क्योंकि रिजल्ट अगर मैं कहीं स्टोर करता तो उसके लिए था, तो आर यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, ए बी काफ़ी है। और यहाँ पे सेमी कॉलन भी नहीं रहेगा, यहाँ पे कॉमा नहीं रहेगा, सेमी कॉलन तो रहेगा ही। हाँ, अब यहाँ पे क्या है कि स्कैन एफ नंबर्स क्या बोला कि number operator and number enter करने के लिए, तो यूजर जो देगा तो पहले हमने परसेंट डी नंबर लिया, integer, then operator, then number. तो इसलिए पहला वाला नंबर में ऑपरेट किया ए में, दूसरा वाला ऑपरेटर जो आएगा तो उसको ऑपरेटर में स्टोर किया, और जो दूसरा नंबर आएगा उसको बी में स्टोर कर लिया। अब हम चेक कर रहे हैं स्विच किस पे लगा रहे हैं, ऑपरेटर पे, ताकि हमें पता चले कि उसने ए के एक नंबर के बाद प्लस माइनस क्या दिया है। तो अब अगर क्यों, क्योंकि वो कैरेक्टर है तो कैरेक्टर हमेशा हम सिंगल कोट्स में लिखेंगे। अगर नंबर रहेगा तो यहाँ पे हम नंबर लिखेंगे बिना सिंगल कोट्स के, लेकिन अगर कैरेक्टर रहा तो उसको हमेशा सिंगल कोट्स में लिखना ज़रूरी है। अब क्या है कि प्लस है तो print F result percent D A plus B, यानी कि दोनों का ऐड करके दे दे ब्रेक। फिर है नेगेटिव दिया हाई यहाँ पे तो उसको ए माइनस बी कर दे, रिजल्ट आ जाएगा। यहाँ पे अगर स्टार, हाँ ये क्या है कि multiplication जो हमारा प्रोग्रामिंग में स्टार ही है तो इसलिए उसको स्टार देना पड़ेगा, और फिर रिजल्ट हमारा क्या होगा, ए इंटू बी ब्रेक। अगर division दिया तो रिजल्ट इज ए डिवाइड, यहाँ पे ध्यान रहे कि ये डेसिमल वाला जो वैल्यू है डिस्कार्ड हो जाएगा, ब्रेक। और अगर डिफ़ॉल्ट मतलब अगर कुछ भी मैच ना करे प्लस माइनस स्टार ये तो क्या बोलेगा, इनवैलिड ऑपरेटर। तो अब जैसे सपोज कि यूज़र ने यहाँ पे क्या दिया थ्री प्लस एट, तो अभी थ्री ए में गया, ऑपरेटर में प्लस गया और बी में एट गया, तो अब ये आके प्लस जो है ऑपरेटर में यहाँ पे मैच हो जाएगा। तो जैसे मैच हुआ रिजल्ट क्या शो कर देगा, ए यानी कि थ्री, और यहाँ पे ऑपरेशन जो इंटरनली हो ही जाएगा एट एलेवन। तो यहाँ पे यानी कि अगर ये देगा तो हमारा जो रिजल्ट हो जाएगा प्रिंट एफ लिखेगा result percent result is equal to हमारा क्या आएगा रिजल्ट एलेवन, हमारा ये आंसर आ जाएगा। अब क्या होता है कितने लोगों की प्रैक्टिस होती है, चाहे हो सकता है हाँ कि एक और चीज़ इसमें मिलेगा कि लोग या तो एक्स यूज़ करते हैं multiplication के लिए और कैपिटल भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे थ्री मल्टीप्लाई फाइव ना करके थ्री फाइव करे या थ्री फाइव, ये तो उस केस के लिए एक और चीज़ है कि कभी-कभी हमें क्या होता है कि एक से ज़्यादा अगर मैच कर रहा है, अगर same condition same line of statement अगर एग्जीक्यूट करनी है एक से ज़्यादा स्टेटमेंट, तो उसके ऊपर हम सारे केस लिख देंगे। तो अभी वो यहीं पे है कि अगर यूज़र स्टार दे, एक्स दे या कैपिटल एक्स दे, तो सारे में मल्टीप्लाई ही करे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, केस सिंगल एक्स, फिर हमारा केस कैपिटल एक्स, और यहाँ अब क्या होगा कि तीनों में से कोई भी देगा ना यूज ऑपरेटर, अगर किसी से भी मैच किया तो यही रिजल्ट आएगा। तो इस तरीके से हमारा क्या हो जाएगा कि अगर कोई यूज़र एक्स या कैपिटल एक्स भी देता है तो हमारा इनवैलिड ऑपरेटर शो नहीं करेगा और हमारा एक सिंपल ये कैलकुलेटर बन गया, जो कि addition, subtraction, multiplication and division के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये हो गया।